हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नया वीडियो में। आज हम बात करेंगे कनाडा को लेकर के। जी हाँ, अगर आपने वीडियो क्लिक किया है इसका मतलब ये है कि आप भी कनाडा में जॉब सर्च कर रहे हैं, कनाडा जाने का आपका भी सपना है। और अगर इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो आपको समझ में आएगा कि कैसे आप कनाडा तक पहुंच सकते हैं और वीडियो के माध्यम से आप जान सकते हैं कि क्या-क्या वैकेंसीज अभी चल रही है, कैसे कैसे प्रोसेस होता है और क्या-क्या सारे रिक्वायरमेंट होते हैं। तमाम चीज़ों के बारे में आज हम विस्तार से बात करेंगे। नमस्कार, मैं हूं अशोक कुमार साहू, करियर कोच, और आप देख रहे हैं Lavanya global career planner YouTube channel. अगर पहले बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को ऑन करके नोटिफिकेशन बटन को ऑन रखें, क्योंकि इसी तरह का इंफॉर्मेटिव वीडियो मैं हर दिन लेके आता हूं। शुरू करते हैं दोस्तों। हर एक जॉब सीकर अगर जब भी वो सोचता है कि मुझे विदेश जाना है जॉब करने के लिए, तो सबसे पहले जहन में आता है कनाडा, क्योंकि कनाडा एक ऐसा देश है, ऐसा कंट्री है जहां पर आप बहुत ज़्यादा इनकम कर सकते हैं, अच्छा खासा लाइफस्टाइल जी सकते हैं और अपने करियर को एक नया उड़ान दे सकते हैं दोस्तों। और आज हम बात कर रहे हैं कनाडा में जॉब्स को लेकर के। जी हाँ, ऐसे तो बहुत सारे जॉब्स हैं, लेकिन अगर आपने हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट या हॉस्पिटल मैनेजमेंट किया हुआ है कोर्स, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिल जाता है। और ये भी मत सोचिए कि अगर आपने होटल मैनेजमेंट या हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट या हॉस्पिटल मैनेजमेंट नहीं किया है तो जॉब नहीं मिलेगा, ऐसा बात नहीं है। अगर आपने होटल मैनेजमेंट या हॉस्पिटल मैनेजमेंट नहीं भी किया है तब भी आपको होटल और हॉस्पिटल में बहुत सारे ऐसे पोजीशन है जिसमें आपको जॉब मिल जाता है। मैं ये वीडियो आज इसलिए शूट कर रहा हूँ कि बहुत लोगों को ये मन में शंका रहता है कि मैं ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं हूँ, मैं क्या विदेश जा सकता हूँ, वो भी कनाडा जैसे देश में क्या मैं जॉब ले सकता हूँ, इस तरह का तमाम सोच मन में रहता है। तो दोस्तों, जैसे आप वीडियो को पूरा देखेंगे आपका जो सोच है वो बदल जाएगी, क्योंकि आप भी एलिजिबल हैं कनाडा जाने के लिए, चाहे आप डिग्री किए हों या आप पांचवी पास हों, ठीक है, क्योंकि ऐसे बहुत सारे जॉब हैं जो आप भी कर सकते हैं, जैसे कि केयर गिवर जॉब्स है, रिसेप्शनिस्ट जॉब कर सकते हैं, security officer, food service associate का जॉब कर सकते हैं आप, लैब असिस्टेंट्स का जॉब कर सकते हैं जो एक्सरे आप कह सकते हैं, ठीक है, प्री ट्रायल स्क्रीनर, जो दोस्तों जब भी आप कोई हॉस्पिटल में भर्ती होते हैं, ठीक है, उसके पहले जो आपका बॉडी को चेकअप करता है उसको कहा जाता है pre trial screener. Guest service supervisor, जी हाँ, आजकल के जो हॉस्पिटल्स हैं दोस्तों वो फाइव स्टार कैटेगरी के हॉस्पिटल होते हैं, मैक्सिमम हॉस्पिटल। वो भी कनाडा की बात करें तो कनाडा का जो हॉस्पिटल बहुत ही ऑसम रहता है। तो दोस्तों जिससे आप भर्ती होते हैं हॉस्पिटल में तो आपके लिए एक जीएसएस अपॉइंट किया जाता है, जो है गेस्ट सर्विस सुपरवाइजर, जो आपका पूरा तमाम जितना दिन आप हॉस्पिटल में भर्ती रहेंगे तमाम हेल्प के लिए मौजूद रहता है। जैसे कि डॉक्टर को बुलाना हो, डॉक्टर के बारे में जानना हो, ठीक है, कुछ अगर ट्रीटमेंट करना हो, सारी चीज़ें आपको असिस्ट करता है, चाहे खाना से लेकर के, रहने से लेकर के, तमाम चीज़ों के बारे में आपको वो गाइड भी करता है और हेल्प भी करता है। क्लीनर्स, हॉस्पिटल में दोस्तों एक ऐसे डिपार्टमेंट है हाउसकीपिंग, जिसमें बहुत सारे जॉब्स रहते हैं। अगर हम बात करें क्लीनर का, तो अगर पाँचवीं, सातवीं, आठवीं पढ़ाई किए हैं भैया, तो आप क्लीनर में जाके जॉब कर सकते हैं। बशर्ते आपको थोड़ा बहुत इंग्लिश बोलना आना चाहिए और थोड़ा बहुत समझने आना चाहिए, आप आसानी से क्लीनर जॉब में भी जा सकते हैं। ठीक है, तो जैसे आप समझते हैं कि हॉस्पिटल जब जाएंगे तो वहाँ देखते होंगे कि भाई लाइट्स वगैरह रहता है, तो आपको वहाँ पर एक इलेक्ट्रिशियंस की भी जरूरत होता है। हॉस्पिटल या होटल में आप देखने होंगे सेंट्रलाइज्ड एसी होता है, तो उसके लिए दोस्तों एचवीएसी मैकेनिक भी चाहिए होता है, यानी ऑपरेटर जो होता है जो उसका देखभाल करता है। ठीक है, अब बात करते हैं आईटी की। आप सोच रहे होंगे कि हॉस्पिटल या होटल में आईटी की क्या जरूरत है, तो दोस्तों अगर आपने आईटी में कोई सॉफ्टवेयर डेवलपर काम किया हो या फिर आईटी में अगर आप हार्डवेयर का पढ़ाई किया हो, जो छः महीना सात महीना जो होता है ना कोर्स, अगर वो भी किया है तो आपको इसमें जॉब मिल जाता है। देखिए जो लोकल होता है लैन, लोकल एरिया नेटवर्क, यानी कि एक ही हॉस्पिटल के अंदर या होटल के अंदर बहुत सारे सिस्टम्स होते हैं जो एक दूसरे से लिंक रहता है, ठीक है, जिसको हम लैन के नाम से जानते हैं, लोकल एरिया नेटवर्क। तो उसके लिए उनको स्टाफ चाहिए होता है, तो उसमें आपको आप जॉब मिल जाएगा आपको। बात करें एचआर डिपार्टमेंट की दोस्तों, तो एचआर में देखिए जब हॉस्पिटल है इतना बड़ा या होटल है तो वहां पर बहुत सारा स्टाफ चाहिए होता है, तो वो स्टाफ तो डायरेक्ट नहीं मिलता ना, तो उसके लिए एक डिपार्टमेंट होता है ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट, जहां पर एक रिक्रूटर होता है, एचआर होता है, डायरेक्टर होता है। तो आप अगर जाते हैं एज ए एमबीए एचआर तो आपको एचआर में जॉब मिल जाता है। अगर आपने डिग्री नहीं किया है और आपका अच्छा इंग्लिश है, स्पीकिंग अच्छा है, ठीक है, कम्युनिकेशन अच्छा है, तो आप एज ए रिक्रूटर भी वहां जाके जॉब कर सकते हैं, जिसका काम होता है कि जो भी नए एप्लीकेशन आता है, जैसे आप अभी अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, तो जब अप्लाई करते हैं आप, जहां पर आपका प्रोफाइल जाता है और जो शॉर्टलिस्ट करते हैं उनको कहा जाता है रिक्रूटर, ठीक है, जो आपका प्रोफाइल देखेगा और जो ओपनिंग्स रहेगा दोनों को मैचिंग करेगा, अगर मैचिंग होता है तो शॉर्टलिस्ट करता है, उसको कहा जाता है रिक्रूटर। तो आपको एज ए रिक्रूटर का जॉब मिल सकता है। सेल्स एसोसिएट एक जॉब होता है दोस्तों, हॉस्पिटल एंड होटल बोथ, दोनों जगह। सेल्स एसोसिएट का मतलब होता है भैया आप तो ठीक है हॉस्पिटल चल रहा है, लेकिन पूरा दुनिया को बताना भी तो है ना, तो उसके लिए एड्स देना है, ठीक है, तो उसके लिए सेल्स वाले होते हैं। सेल्स वाले जाके बहुत बड़ा बड़ा कंपनी से टाई अप करते हैं कि आप हमारे हॉस्पिटल में आओ या होटल में रुको, ठीक है, हॉस्पिटल में आके आप ट्रीटमेंट करो, बहुत सारे पैकेजेस बनाते हैं वो। तो इस तरह से जो सेल्स डिपार्टमेंट वाला होता है दोस्तों, वो काम करते हैं बिजनेस को ग्रो करने के लिए। हॉस्पिटल में एक और सुविधा मिलता है दोस्तों, वो है खाना। तो खाना बनाएगा कौन, तो उसके लिए शेफ का जरूरत पड़ता है, ठीक है, उसमें सर्विस की जरूरत पड़ता है, जैसे वेटर हो गया, ठीक है। तो अगर आप होटल मैनेजमेंट किया है तो आप हॉस्पिटल में जॉब कर सकते हैं, होटल में जॉब कर सकते हैं। तो हॉस्पिटल में एक डिपार्टमेंट होता है किचन डिपार्टमेंट, जहां पर शेफ चाहिए, जहां पर वेटर चाहिए, ठीक है। इसके अलावा अगर आपने न्यूट्रिशंस का पढ़ाई किया है तो एज ए न्यूट्रिशंस आप ज्वाइन कर सकते हैं।
ठीक है। और आप डॉक्टर भी कहलाते हैं एज ए न्यूट्रिशन डॉक्टर। जो अगला जो जॉब है दोस्तों वो फार्मासिस्ट का। अगर आपने फार्मेसी किया हुआ चाहे डी फार्म या बी फार्म दोस्तों, तो आप जाके एज ए फार्मासिस्ट जॉब कर सकते हैं, ठीक है। फार्मासिस्ट अगर किए हैं तो उसमें बहुत सारे, या फिर आप मेडिकल शॉप में काम कर सकते हैं, ठीक है। जो आप मेडिकल शॉप रहता है ना हॉस्पिटल के अंदर, आजकल तो सब सब चीज़ हॉस्पिटल के अंदर आपको मिल जाता है, तो वहाँ उनको फार्मासिस्ट का जरूरत पड़ता है जो मेडिसिन बांटे या मेडिसिन दे उनका जो पेशेंट होते हैं उनके लिए। एक और जॉब है दोस्तों नर्सिंग। अगर आपने नर्सिंग किया है, ठीक है, A N M, G N M या नर्सिंग किया है दोस्तों, तो वहाँ भी आपको जॉब मिल जाएगी। हालांकि इसलिए कुछ सर्टिफिकेशन जरूरत पड़ता है, लेकिन एज ए ट्रेनी आप जाते हैं तो कोई सर्टिफिकेट जरूरत नहीं पड़ता। बिना आप सर्टिफिकेट के एज ए ट्रेनी भी आप जॉब के लिए जा सकते हैं। लेटर ऑन आप वहाँ पर एग्जाम दे करके वहाँ पर रेगुलर जॉब कर सकते हैं। एक और बड़ी जॉब है दोस्तों, वो है इंश्योरेंस क्लेमर। जी हाँ, आजकल सभी लोग मेडिकल इंश्योरेंस करते हैं, लेकिन अगर आपने इंश्योरेंस कर ही लिया है, जाके जब हॉस्पिटल में भर्ती होते हैं तो वहाँ पर एक डिपार्टमेंट होता है, तो आपका इंश्योरेंस को क्लेम करती है या हेल्प करती है आपको क्लेम करने के लिए इंश्योरेंस कंपनी से, या आप डायरेक्ट तो कर ही नहीं सकते, बहुत ही उसका लंबा प्रोसेस होता है। तो हॉस्पिटल में पहले उनका एक डिपार्टमेंट होता है जिनको हम इंश्योरेंस क्लेमर के नाम से जानते हैं, जो आपको इंश्योरेंस क्लेम करने में हेल्प करता है। तो दोस्तों इस तरह से तमाम डिफरेंट जॉब्स मिलता है अगर आपने बहुत ज़्यादा पढ़ाई नहीं किया है फिर भी, ठीक है। हालांकि इसका मैं अलग-अलग वीडियो लेके आऊँगा, आपको समझ में आएगा किसके लिए क्या रिक्वायरमेंट होता है। लेकिन इन जनरल बता दूं, ये सब जॉब में अगर जाना है तो आपके पास होना चाहिए, जो डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो आपके पास होना चाहिए पासपोर्ट। ऐसे ही आपके पास पासपोर्ट रेडी हो जाता है, ठीक है। अब आपको मन में ये दुविधा आ रहा होगा कि अप्लाई कहाँ से करें, तो बताता हूँ, रुकिए, ठीक है। अगर आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है तो आप जा सकते हैं Linked In, जो मेरा बहुत ही फेवरेट वेबसाइट है, Linked In आप जा सकते हैं, इंडीड में अप्लाई कर सकते हैं, जॉब्स बैंक में आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये तीनों जो भी वेबसाइट है उसको मैं रिकमेंड करता हूं। अगर आप कनाडा के जॉब ढूंढ रहे हैं कनाडा में, तो ये तीनों वेबसाइट से आप अप्लाई करें, जॉब हंड्रेड परसेंट मिलने का चांस रहता है। अब आपने अप्लाई तो कर दिया, ठीक है। जैसे अप्लाई करेंगे तो जैसे मैंने बताया रिक्रूटर का जॉब, अगर आप भी जॉब में जाना चाहते हैं तो आप एज ए रिक्रूटर भी अप्लाई कर सकते हैं। तो रिक्रूटर का रिस्पॉन्सिबिलिटीज होता है कि वो आपका प्रोफाइल को देखे, परखे, फिर शॉर्टलिस्ट करने के बाद आपको कॉल करता है वो कि आप इंटरव्यूज के लिए तैयार हो जाएं। और कनाडा आप जा ही नहीं सकते, ठीक है, इंटरव्यूज के लिए, तो होगा क्या कि भाई आपका ऑनलाइन में इंटरव्यूज होने का रहता है। तो आपका जो इंटरव्यूज है ज़्यादातर वो ऑनलाइन शेड्यूल होता है, ठीक है। तो जैसे आपका ऑनलाइन शेड्यूल हो जाता है, फिर आप चाहे जूम के थ्रू हो, चाहे किसी भी एक ऑनलाइन माध्यम से आपका इंटरव्यूज हो जाता है। जैसे आपका इंटरव्यूज खत्म हो जाता है दोस्तों, फिर आपको वो तीन चार दिन या पाँच दिन या दस दिन ज़्यादा ज़्यादा समय लगता है, आपका ऑफर लेटर तैयार हो जाता है, या जो भी इंस्ट्रक्शंस रहता है आपको कंपनी की तरफ से वो आपको फॉलो करना होता है, ठीक है। तो आपको आ जाता है ऑफर लेटर। ऑफर लेटर आने के बाद आपको पढ़ना है, साइन कर देते हैं, फिर फिर कंपनी आपका बिहाफ में आपका वर्क परमिट अप्लाई करते हैं। मैंने क्यों लिखा थंबनेल में कि आपको फ्री में जॉब मिल जाएगा, इसीलिए, क्योंकि देखिए इसमें आपका ज़्यादा कुछ खर्चा होने वाला नहीं है। यहाँ कुछ खर्चा होता है, जैसे कि आपको पीसीसी बनाना है डॉक्यूमेंट्स के तौर पे, ठीक है, सीवी बनाना है, कवर लेटर बनवाना है, ठीक है, पोस्टल करवाना है, तो ये सारे जो खर्चा है दोस्तों वो नहीं के बराबर ही खर्चा करना ही पड़ेगा आपको। और ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह से सोलह हज़ार रुपये लगता है आपको एम्बेसी में जो आपको पे करना होता है, और जाते समय फ्लाइट भी आपको करना पड़ता है। हालांकि कुछ कंपनी जो ऐसे हैं जिससे आप पहुंच जाते हैं और अगर आपका प्रोफाइल अच्छा है तो आपका जो फ्लाइट टिकट है उसको रियम्बर्स भी करवा देते हैं। तो ये सब कुछ हो गया, ठीक है, आपका डॉक्यूमेंट्स अप्लाई हो गया, सब कुछ हो गया। फिर आप एम्बेसी में जाके एक इंटरव्यू होता है छोटा सा, उसमें ये पूछा जाता है कि वो क्यों जा रहे हैं, कैसे जा रहे हैं, जो भी है, ठीक है, वो आपको प्रिपरेशन करना पड़ेगा। अगर पता नहीं है आपको तो काउंसलिंग बुक करें, हम आपको गाइड करेंगे कि क्या-क्या उसमें पूछा जाता है और कैसे आपको इंटरव्यूज के लिए तैयार होना पड़ता है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स जरूरत पड़ता है, कहाँ से डॉक्यूमेंट आप बना सकते हैं, इन तमाम चीज़ों के बारे में हम आपको गाइड जरूर करेंगे। आशा करता हूं आज का हमारे टॉपिक आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपका भी ड्रीम हो कनाडा जाके सेटल होने का, कनाडा में जॉब करने का, तो भाई बैठे किस लिए हैं यार, तैयारी करें, डॉक्यूमेंट्स तैयार करें, अप्लाई करना चालू कर दें, क्योंकि कल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परलय होए तो बहोरी करेगी कब, समझ गए ना। तो भैया देर बिल्कुल ना करें, अप्लाई करें। Wish you all the best, wish you all the best for your job search. Thank you so much. Stay tune, Lavanya global career planner. मिलते हैं एक और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप रखें अपना ख्याल और मुझे दी इजाजत। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।